तो दोस्तों, अगर आप ट्रू कॉलर का यूज़ करते हैं तो आप जानते होंगे ट्रू कॉलर में हमें स्पैम प्रोटेक्शन मिलता है, कॉल्स वगैरह जो अननोन आती हैं उससे हमें बचाव मिलता है, साथ में एसएमएस वगैरह जो होते हैं उससे भी हम जान सकते हैं कि एसएमएस स्पैम है कि नहीं है। लेकिन कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि ट्रू कॉलर में अपना नाम जो है वो शो हो या फिर उनका जो डेटा है वो ट्रू कॉलर में शो हो। तो यहाँ पे मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ। एक, अगर आप, आप नाम बदलना चाहते हैं अपना ट्रू कॉलर में तो वो कैसे बदलेंगे, और एक, अगर ट्रू कॉलर से अपना डेटा बिल्कुल हटाना चाहते हैं, आप नहीं चाहते हैं आपका फ़ोन नंबर ट्रू कॉलर में शो भी हो, तो वो कैसे हम करेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ट्रू कॉलर अनलिस्टिंग की ये वेबसाइट है और ये ऑफिशियल वेबसाइट है, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट नहीं है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इस पर जा सकते हैं। तो पहला जो ऑप्शन है हमारा अनलिस्ट फ़ोन नंबर, यानी ये तरीका दिया गया है किस तरीके से आप अपना फ़ोन नंबर जो है अनलिस्ट कर सकते हैं, इससे हटा सकते हैं। इसके लिए आपको जो है एप्लीकेशन में जाना होगा। अगर ट्रू कॉलर की एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल कर रहे हैं तो एंड्रॉयड और आईओएस कोई भी आप डिवाइस, एंड्रॉयड फ़ोन या फिर आईफोन यूज़ करते हो, उसमें पहले ट्रू कॉलर की एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर लीजिए। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद आपको उसे ओपन करना है और ओपन करने के बाद ऊपर जो थ्री डॉट आ रही हैं उस पर क्लिक करना है और सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपका प्राइवेसी सेंटर का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे जाइए और यहाँ पे सबसे नीचे अगर आप जाएंगे तो डीएक्टिवेट का ऑप्शन आपको मिल रहा है, इस पे क्लिक करके अपना जो एप्लीकेशन है उसे डीएक्टिवेट कर दीजिए। तो इसके बाद आपको करना क्या होगा, जो मैंने आपको साइट बताई थी उस साइट पे जाइए और वहाँ पे देखिए नीचे की ओर ऑप्शन दिख रहा होगा by unlisting your number here what you lose, यहाँ पे जाइए, इस पे नीचे no I want to unlist, यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर, जो भी आपका फ़ोन नंबर है अनलिस्ट करना चाहते हैं वो डालिए। I am not robot पे क्लिक कीजिए, जो भी रीज़न यहाँ देना चाहते हैं क्यों अनलिस्ट कर रहे हैं और अनलिस्ट पे क्लिक कर दीजिए। 24 आवर्स यानी 24 घंटे के अंदर आपका फ़ोन नंबर जो है वो ट्रू कॉलर से हट जाएगा, उस डेटाबेस में आपका फ़ोन नंबर नहीं होगा। यानी अगर आप कॉल करेंगे भी किसी को तो उसमें आपका नाम वगैरह या कुछ भी ट्रू कॉलर में नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से पहला आप अपना जो नंबर है वो ट्रू कॉलर से डीलिस्ट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं किस तरीके से आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपका नाम जो है वो ट्रू कॉलर में कुछ दूसरी तरीके से आता है और आप उसे बदलना चाहते हैं तो उसके लिए हमें इस साइट की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है। आपको अपने फ़ोन में जाके ट्रू कॉलर एप्लीकेशन जो है उसे ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद ये जो प्रोफाइल का ऑप्शन आपको दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऊपर ही ऐड प्रोफाइल पिक्चर और कंप्लीट योर प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है, कंप्लीट योर प्रोफाइल पे जाना है और यहाँ पे आप देख लीजिए आपका नाम जो है और फ़ोन नंबर है वो क्या लिखा हुआ है। अगर आप पहले से एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे ये नेम चेंज कर लीजिए और एप्लीकेशन नहीं यूज़ कर रहे हैं तो एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो भी आप फिल करेंगे वही आपका ट्रू कॉलर पे भी नाम रजिस्टर्ड हो जाएगा और वही नाम दिखेगा भी अगर आप किसी अननोन कॉलर को अननोन व्यक्ति को अगर कॉल करते हैं तो उसको भी आपका यही नाम दिखेगा जो एप्लीकेशन में आप यहाँ लिखे होंगे। तो इस तरीके से आप फ़ोन नंबर जो है वो हटा सकते हैं और चाहें तो अपना नाम भी ट्रू कॉलर में चेंज कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी तरह के और tips and tricks how to video देखना चाहते हैं तो Techmasterji को सब्सक्राइब कर सकते हैं।